हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों ये सामने आप लोग मेरा ओलियंडर का प्लांट देख रहे हैं और आप देख ही रहे हैं कि इसमें खूब ढेर सारी फ्लावरिंग हुई है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि ठंडी के समय में जब ओलियंडर में थोड़ा सा फ्लावरिंग काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है तो उस समय भी हम कैसे इसकी केयर करें कि जाड़े में भी ये खूब ढेर सारा फ्लावरिंग करता रहे। तो और इसके लिए कैसी मिट्टी होनी चाहिए और इसमें कितना वाटर वगैरह, पानी, सिंचाई इसकी कैसी होनी चाहिए, तो ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले ये जान लीजिए कि ये जो ओलियंडर होता है वो कनेर, जो पीला वाला घंटे के आकार का जो कनेर होता है उसी के वैरायटी का कनेर है। हालांकि इसके फूल दूसरी तरह के होते हैं, लेकिन बाकी पत्तियां वगैरह सब कनेर जैसी ही होती हैं और इसको ओलियंडर कहते हैं। और अगर आप इसको जाड़े में भी इस तरह बना के रखना चाहते हैं कि इसमें खूब ढेर सारी फ्लावरिंग होती रहे, तो आप ध्यान रखिए कि इसमें आप सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइजर और सरसों की खली का जो पाउडर होता है उसको पाउडर फॉर्म में बना करके आप इसमें मिट्टी में मिक्स कर दें। तो ऐसा इसलिए कि ये सरसों की जो तासीर होती है ना, वो गर्म होती है और ठंड के समय में पौधों को थोड़ा सा टेम्परेचर यानी गर्मी की ज़रूरत पड़ती है फ्लावरिंग करने के लिए। तो आप सरसों की खली का प्रयोग अपने जाड़े में, अपने इस प्लांट में करें, तो आप देखेंगे कि इसमें खूब ढेर सारी फ्लावरिंग जाड़े में भी होती रहेगी। और दोस्तों ये ध्यान रखें आप कि ठंड के समय में ये पूरे दिन ये धूप में रहे, क्योंकि ये धूप में रहने वाला प्लांट है। और अगर आप इसको शेडिंग एरिया में रखते हैं तो इसमें फ्लावरिंग बहुत कम होगी या न के बराबर होगी। और ये ध्यान रखें कि जाड़े के समय में आप इसमें पानी बहुत ज़्यादा न डालें। जब मिट्टी बिल्कुल सूख करके टाइट हो जाए ऊपर से, तब इसमें थोड़ी सी इसमें गुड़ाई करके आप थोड़ा सा पानी इसमें डाल दें। और जब भी पानी डालें ठंड के समय में, आप रात में पानी ज़रूर डालें। दोस्तों रात में पानी डालने और दिन में पानी डालने में बहुत अंतर होता है। रात में अगर आप पानी डालेंगे तो लंबे समय तक पौधों में नमी बरकरार रहती है, और दिन में अगर आप पानी डालते हैं तो वो बहुत जल्दी इवेपोरेट होकर उड़ जाता है। तो रात में काफ़ी लंबे समय तक पौधों पौधे जो है वो नमी के कांटेक्ट में रहते हैं, इसलिए उसमें जो है अच्छी जो है डेवलपमेंट अच्छी हो पाती है। इसलिए आप रात में इसमें पानी डालें। और ये ध्यान रखें कि जब भी फ्लावरिंग होती रहे आप इसकी पिंचिंग लगातार करते रहें, क्योंकि इस तरह करने से आपका जो पौधा है वो खूब घनाकार हो जाएगा और देखने में काफ़ी सुंदर भी लगेगा।
दोस्तों, अगर इसको आप एक पेड़ जैसा बनाना चाहते हैं तो उसको, उसकी एक डाली ही जो है, जो ऊपर की तरफ जाने दें, बाकी अगल बगल की जो डालियाँ होती हैं उसको कट करते रहें। यानी आप इसको पेड़ का स्वरूप भी दे सकते हैं और छोटा इस तरह से जो घनाकार बुशी स्वरूप है, यानी बुशी फॉर्म है, वो भी आप बना करके रख सकते हैं। तो आप इसकी लगातार पिंचिंग करते रहें ऊपर से, यानी जब फ्लावरिंग हो जाए तो उस, जब वो फ्लावर सूखने लगे तो आप जो है उसको, तो इस तरह से कट, काट छाट करते रहने से आपका पौधा ओलियंडर का बिल्कुल घना बना रहेगा। और इसके साथ ही साथ थोड़ी सी नीम की खली का लिक्विड फर्टिलाइजर भी बीच-बीच में डाल दिया करें। ठंड के समय में थोड़ा सा जो अटैक होता है स्पाइडर्स वगैरह का तो और मिलीबग का, तो वो इस नीम की खली की वजह से वो नहीं हो पाएगा। और थोड़ा सा अगर हो सके तो हल्दी का पानी भी इसमें डाल दें। तो दोस्तों, इन सब तीन चीज़ों को आप डाल, डाल करके देखिए, आप जाड़े में भी आप खूब ढेर सारे ओलियंडर के फूल आप, आपको मिलेंगे। आप इसी तरह से आप जो लाल वाला ओलियंडर का फूल होता है उसको भी आप इस तरह से पिंच करके घना बना सकते हैं। और दोस्तों, ये जो इसका जो घनाकार स्वरूप होता है ना, वो बड़ा ही खूबसूरत लगता है देखने में। तो इसको आप घना, अगर आप घनाकार बनाना चाहते हैं तो आपको ऊपर से जो है पिंचिंग लगातार करनी होगी। फ्रेंड्स, इसकी मिट्टी आप थोड़ी रेतीली और ऐसा रखें कि इसमें जो है बहुत ज़्यादा मतलब पानी टिक ना सके, क्योंकि कनेर के लिए टिकने वाला जो पानी होता है वो बहुत नुकसान करता है। तो आप वेल ड्रेन्ड सॉइल आप बनाएं और उसमें कनेर का पौधा लगाएं तो आप देखेंगे कि आपका पौधा अच्छी तरह से ग्रोथ लेता है। और साथ ही साथ इसकी जो थोड़ा सा जब भी मिट्टी बहुत ज़्यादा टाइट हो जाए तो ऊपर से थोड़ी इसकी निराई गुड़ाई भी आप कर दिया करें। निराई गुड़ाई कर देने से क्या होता है कि जो मिट्टी में एरी हो जाती है, यानी उसकी जड़ों को थोड़ा सा ऑक्सीजन की सप्लाई अच्छा मिल पाती है। तो थोड़ी सी लगभग 15-20 दिन के अंतराल पे आप जो है इसमें निराई गुड़ाई कर सकते हैं। और निराई गुड़ाई करके ही इसमें आप थोड़ा सा इसमें लिक्विड फर्टिलाइजर जो भी हो, चाहे बनाना यानी केले के छिलके का लिक्विड फर्टिलाइजर है या सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइजर है, तो ये आप इसमें गुड़ाई करके डाल सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से केयर करने पर आप देखेंगे कि आपके ओलियंडर में भी खूब ढेर सारी फ्लावरिंग होगी और जाड़े के समय में भी खूब ढेर सारी फ्लावरिंग होगी। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और इसके बाद जो कनेर के जो गुणधर्म होते हैं, ये ध्यान, थोड़ा ध्यान रखें कि कनेर का ये जो ओलियंडर है, थोड़ा सा ये इसमें थोड़ा सा केयर की ज़रूरत होती है। जब भी आप इसके कोई भी काम करें, इसके फूल फ्लावर को टच करें या कोई, तो आप हाथ को अच्छी तरह से धुल लें। दोस्तों, ये थोड़ा जहरीला प्लांट होता है, ये आपको प्रोटेक्टिव इंफॉर्मेशन के लिए मैं बता रहा हूँ कि जब भी कनेर या ओलियंडर से रिलेटेड कोई भी काम आप करें तो ये ध्यान रखें कि इसका जो लिक्विड होता है, यानी इसकी डंठल का या flowers का, तो वो आँख वगैरह में न जाने पाए और हाथ में लग जाए तो अच्छी तरह से हाथ को धुल लें। तो ये प्रोटेक्टिव बात थी, लेकिन बहुत बड़ा ही खूबसूरत ये पौधा होता है, इसमें खूब ढेर सारी फ्लावरिंग होती है। तो जैसा कि मैंने बताया कि आप जो है ठंड के समय में अगर आप चाहते हैं कि इसमें खूब ढेर सारी फ्लावरिंग होती रहे तो आप सरसों की खली का फर्टिलाइजर बना के डालें। दोस्तों, कनेर का या oleander का प्लांट ऐसा प्लांट होता है जिसको आप कटिंग के द्वारा बहुत अच्छी तरह से प्रोपेगेट कर सकते हैं। इसकी एक साफ़ सुथरी कटिंग ले लें जो कि जो कि बहुत बहुत ज़्यादा सूखी न हो और बहुत ज़्यादा हरी न हो, यानी मीडियम साइज की एक कटिंग ले करके आप उसको अच्छी एक रेतीली मिट्टी का आप मिक्स तैयार करें और उसमें एलोवेरा जेल लगा करके उसकी कटिंग उसमें लगा करके और ऊपर से पॉलीथीन से अच्छी तरह से रबर बैंड लगा करके टाइटली उसको बांध दें। आप इसको रबर बैंड यानी पॉलीथीन लगाने के पहले एक बार अच्छी तरह से उसकी सिंचाई कर दें और ये ध्यान रखें कि जिस पॉट में आप कटिंग लगा रहे हैं उसमें नीचे कई होल होने चाहिए, जिससे कि आपकी जो सिंचाई वाला पानी है वो नीचे से होके बह जाए। और इसके बाद तब आप उसमें पॉलीथीन से अच्छी तरह से ऊपर से पैक कर दें। फ्रेंड्स, आप 10-15 दिन में देखेंगे कि इसमें नए नए पत्तियां आ जाएंगी और इसमें रूटिंग भी लगभग एक महीने के अंदर इसमें रूटिंग बहुत अच्छी तरह से आ जाती है इसकी कटिंग में। तो आप कटिंग से एक से सैकड़ों पौधे बना सकते हैं अगर आप चाहें तो, और बहुत अच्छी तरह से इसकी कटिंग लगती है तो आप कटिंग से इसको प्रोपेगेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये रहा सफ़ेद वाले oleander का इंफॉर्मेशन कि कैसे आप जाड़े में इसको केयर कर सकते हैं और इसको आप इस तरह से रख सकते हैं कि इसमें खूब ढेर सारी फ्लावरिंग होती रहे। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. मिलते हैं किसी और वीडियो पर, तब तक के लिए टेक केयर। Thank.